हेलो, आज हम यहाँ पे ये सीखेंगे कि पिक्चर्स को कैसे इंसर्ट किया जाता है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे इंसर्ट टैब पे जाएंगे। इंसर्ट टैब पे जाने के बाद इलस्ट्रेशन ग्रुप में जाएंगे। यहाँ पे जाने के बाद इसके बाद हम यहाँ पे पिक्चर के मोर बटन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे दो ऑप्शन आ जाएंगे, एक है दिस डिवाइस, एक है online picture. तो दिस डिवाइस का मतलब ये होता है कि जो हमारे यहाँ पे कंप्यूटर में कोई भी पिक्चर रखी हुई है उसको हम यहाँ पे excel वर्कशीट में यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं। अगर हम कोई online picture इंसर्ट करना चाहते हैं तो हम यहाँ पे दूसरे ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो online picture यहाँ पे हम इंसर्ट कर सकते हैं। यहाँ पे हम अपने कंप्यूटर से कोई पिक्चर यहाँ पे इंसर्ट करेंगे तो इसको करने के लिए हम यहाँ पे दिस डिवाइस पे क्लिक करेंगे। दिस डिवाइस पे क्लिक करने के बाद ये डायलॉग बॉक्स हमारे पास खुल जाएगा। खुलने के बाद यहाँ पे कहाँ पे पिक्चर रखी हुई है, डॉक्यूमेंट में रखी हुई है, डेस्कटॉप पे रखी हुई है, जहाँ पे हमने इसको रखा हुआ है वहाँ पे हम क्लिक करेंगे। या डी ड्राइव में रखी हुई है या यहाँ पे एफ ड्राइव में रखी हुई है। सपोज करो मैंने यहाँ पे पिक्चर एफ ड्राइव में रखी हुई है। एफ ड्राइव पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे बहुत सी पिक्चर्स हैं। अब यहाँ पे कौन सी पिक्चर इंसर्ट करनी है उसको ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पे सपोज करो ये पिक्चर चाहिए, यहाँ पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद यहाँ पे इंसर्ट पे क्लिक किया। इंसर्ट पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये पिक्चर यहाँ पे आ जाएगी। अब इस पिक्चर का हम साइज़ बढ़ाएंगे। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ से इसको साइज़ बढ़ाया, यहाँ पे इसको क्लिक किया, यहाँ से इसका साइज़ बढ़ाया, यहाँ से क्लिक किया, इसका साइज़ यहाँ से बढ़ाया। तो यहाँ से हम इसका साइज़ बढ़ा के यहाँ पे रखेंगे और इसको यहाँ पे कर देंगे। तो ये पिक्चर यहाँ पे इंसर्ट हो जाएगी। इंसर्ट होने के बाद यहाँ पे एक टैब बन जाता है, फॉर्मेट टैब। ये जो फर्स्ट है यहाँ पे दिया गया है रिमूव बैकग्राउंड। तो जब हम यहाँ पे रिमूव बैकग्राउंड पे क्लिक करेंगे तो जो इस पिक्चर्स की बैकग्राउंड है वो यहाँ से रिमूव हो जाएगी। ये देखो पिक्चर के ऊपर क्लिक किया, क्लिक करने के बाद यहाँ पे रिमूव बैकग्राउंड पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद ये देखो सारी पिक्चर यहाँ पे सेलेक्ट हो जाएगी। सेलेक्ट होने के बाद हम क्या करना चाहते हैं, इसकी बैकग्राउंड को रिमूव करना चाहते हैं। तो रिमूव करने के लिए यहाँ पे हम इसका साइज़ ये कम या ज़्यादा कर सकते हैं ये। तो हमने क्या करना है, यहाँ पे जैसे फर्स्ट पे क्लिक किया, मार्क एरिया टू कीप, यहाँ पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद यहाँ पे कीप चेंजेस यहाँ पे क्लिक किया तो ये देखो इसकी जो बैकग्राउंड है वो यहाँ से चली जाएगी।
अगर हमें ये बैकग्राउंड वापस चाहिए तो हम क्या करेंगे, कंट्रोल जेड अंडू करेंगे इसको, ये वापस आ जाएगी। इसके बाद अगला है करेक्शन। तो करेक्शन में क्या होता है, अगर हम इसकी ब्राइटनेस या कंट्रास्ट वगैरह कम या ज़्यादा करना चाहते हैं तो यहाँ पे बहुत से ऑप्शन आ जाएंगे। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे क्लिक करने के बाद जिसके ऊपर मैं पॉइंटर ले जाऊँगा, ये देखो इसकी ब्राइटनेस और कंट्रास्ट इसका चेंज हो रहा है। ये देखो जो भी हमें ठीक लगता है उसके ऊपर हम क्लिक करेंगे वो यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। सपोज करो मुझे ये चाहिए, यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे अप्लाई हो गया। इसके बाद आ गया कलर। कलर पे क्लिक करेंगे तो ये देखो अलग अलग इसमें कलर है, कौन सा कलर चाहिए, जैसे इसमें चाहिए तो ये देखो इसमें हो गया, इसमें चाहिए इसमें हो गया, जो भी चाहिए उसके ऊपर क्लिक करेंगे वो यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। तो सपोज करो मुझे ये चाहिए, यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। इसके बाद इफ़ेक्ट्स, अगर इस पिक्चर में इफ़ेक्ट्स लगाना चाहते हैं हम तो क्या करेंगे, यहाँ पे जाएंगे इफ़ेक्ट्स पे और यहाँ पे देखो ये बहुत से इफ़ेक्ट यहाँ पे दिए गए हैं। ये इफ़ेक्ट चाहिए तो यहाँ पे क्लिक किया, ये इफ़ेक्ट यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा पिक्चर के लिए। और चाहिए तो यहाँ में और पे क्लिक करेंगे, जैसे ये इफ़ेक्ट चाहिए तो इस पे क्लिक किया, ये इफ़ेक्ट यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। या हमें कोई भी इफ़ेक्ट नहीं रखना है तो हम यहाँ पे जाएंगे और यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये इफ़ेक्ट यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद है कंप्रेस पिक्चर। इसका मतलब क्या होता है, अगर हम पिक्चर का साइज़ को कम करना चाहते हैं तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो इससे क्या होगा, पिक्चर का जो साइज़ है वो कम हो जाएगा। इसके बाद अगर पिक्चर को चेंज करना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद सपोज़ करो हमें ये पिक्चर चाहिए तो इस पिक्चर को हम चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे इंसर्ट पे क्लिक किया, इंसर्ट पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये पिक्चर यहाँ पे आ जाएगी। तो इसको हम चेंज कर सकते हैं। अगर और कोई चेंज करनी है तो और भी चेंज कर सकते हैं। फिर यहाँ पे जाएंगे, यहाँ पे जाने के बाद अब कौन सी चाहिए वहाँ पे हम क्लिक करेंगे। जैसे हमें यहाँ पे ये चाहिए, फिर हम इसको चेंज कर देंगे। इंसर्ट पे क्लिक किया, ये देखो यहाँ पे ये आ जाएगी। अगर online picture चेंज करनी है तो हम यहाँ पे जाएंगे। यहाँ पे जाने के बाद यहाँ पे देखो फ्रॉम ऑनलाइन सोर्सेज, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद कौन सी यहाँ पे कैटेगरी चाहिए वो यहाँ पे भरेंगे। जो पिक्चरें आएंगी उस पर हम क्लिक करेंगे, वो पिक्चर यहाँ पे चेंज हो जाएगी। इसके बाद है रीसेट पिक्चर। अगर इस पिक्चर को रीसेट करना चाहते हैं तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे रीसेट पिक्चर यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद इसको रीसेट कर सकते हैं, छोटा बड़ा जो भी करना है यहाँ पे हम इसको कर सकते हैं। ये देखो रीसेट, तो रीसेट करना हो तो हम यहाँ से भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ से करना है तो यहाँ से भी हम इसको रीसेट कर सकते हैं।
इसके बाद आगे है यहाँ पे पिक्चर स्टाइल, कि ये जो पिक्चर है इसका स्टाइल अगर यहाँ पे कोई रखना है हमने, सपोज करो ये सभी पिक्चर स्टाइल है, जो भी हमें अच्छा लगेगा उसके ऊपर हम क्लिक करेंगे, वो स्टाइल यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। सपोज करो हमें ये स्टाइल चाहिए, इसके ऊपर क्लिक किया तो ये स्टाइल यहाँ पे अप्लाई हो गया। या और चाहिए तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये देखो बहुत से यहाँ पे स्टाइल है, जो भी स्टाइल हमें यहाँ पे चाहिए हम उसके ऊपर क्लिक करेंगे, ये स्टाइल यहाँ पे आ जाएगा। ये देखो इस पे क्लिक किया तो ये स्टाइल यहाँ पे आ गया। तो ये स्टाइल हम यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। इसके बाद है पिक्चर बॉर्डर। अगर हम पिक्चर का बॉर्डर चेंज करना चाहते हैं, ये जो बॉर्डर होता है, ये जो ब्लैक सा ये दिया गया है, ये बॉर्डर है, अगर ये चेंज करना है किसी कलर में, सपोज करो इसका बॉर्डर जो है हमने रेड में रखना है तो रेड में रखना है, यहाँ पे क्लिक करेंगे, या और कोई कलर में रखना है तो यहाँ पे कलर हम चूज़ करेंगे, उस कलर में ये बॉर्डर आ जाएगा। सपोज करो हमने यहाँ पे इसको लाइट ब्लू में करना है, ये देखो यहाँ पे क्लिक किया, ये लाइट ब्लू में इसका बॉर्डर यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद है पिक्चर इफेक्ट्स, इसको हम यहाँ पे ले आते हैं। आने के बाद यहाँ पे आगे है पिक्चर इफेक्ट, यहाँ पे इफेक्ट्स दिए गए हैं कि कौन सा यहाँ पे लगाना है। प्रीसेट में ये दिए गए हैं, ये देखो पिक्चर चेंज हो रही है, जिसके ऊपर मैं पॉइंटर ले जा रहा हूँ, ये पिक्चर चेंज हो रही है। तो जो भी हमें अच्छा लगेगा वो इफेक्ट हमने यहाँ पे अप्लाई कर देना है। ये देखो सभी यहाँ पे। इसके बाद आ गया शेडो का, अगर शेडो में चाहिए तो हम ये शेडो में क्लिक करेंगे, ये देखो ये शेडो में आ रहा है ये। इसके बाद है रिफ्लेक्शन, अगर इस पिक्चर की रिफ्लेक्शन हम शो करना चाहते हैं तो ये, ये स्टाइल यहाँ पे पड़े हुए हैं, ये देखो यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे क्लिक किया तो इसकी जो रिफ्लेक्शन है यहाँ पे आ रही है। ये देखो ये पिक्चर है हमारे, ये पिक्चर है, इसकी रिफ्लेक्शन जो है यहाँ पे नीचे आ रही है। यहाँ पे क्लिक किया पिक्चर इफेक्ट पे और यहाँ पे रिफ्लेक्शन, और ये देखो रिफ्लेक्शन इसके नीचे यहाँ पे आ रही है, ये देखो ये बन के आ रही है नीचे। यहाँ पे क्लिक किया, ये जो रिफ्लेक्शन है इसकी बन के नीचे आ रही है ये। अगर इसको हटाना है हम यहाँ पे पिक्चर इफेक्ट पे जाएंगे, रिफ्लेक्शन पे जाएंगे, यहाँ पे नन पे क्लिक करेंगे, यहाँ से ये हट जाएगी। इसके बाद और भी यहाँ पे है स्टाइल, यहाँ पे ग्लो में करना है इसको तो ग्लो में कर सकते हैं। ये देखो किस ग्लो में करना है, यहाँ पे सभी यहाँ पे स्टाइल दिए गए हैं। तो सपोज करो हमने देखो यहाँ पे क्लिक किया, इस ग्लो में आ रहा है ये। इसके बाद आगे सॉफ्ट एजिस, अगर इसमें करना है तो इसमें कर सकते हैं। इसके बाद है बीवर, यहाँ पे क्लिक किया तो यहाँ पे ये स्टाइल है, किस स्टाइल में चाहिए ये सभी यहाँ पे आ रही हैं। तो जो भी स्टाइल हमें यहाँ पे अच्छा लगेगा उस पे हम क्लिक करेंगे, ये यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। सपोज करो ये एंगल वाला चाहिए, यहाँ पे क्लिक किया तो ये स्टाइल यहाँ पे अप्लाई हो गया।
इसके बाद आगे है थ्री डी रोटेशन। अगर पिक्चर को रोटेशन में करना है तो ये रोटेशन के यहाँ पे स्टाइल है। ये देखो पिक्चर जो है रोटेट हो रही है, स्टाइल पड़े हुए हैं, जो भी स्टाइल हमें अच्छा लगेगा उसके ऊपर हम क्लिक करेंगे, वो स्टाइल यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। तो सपोज़ करो हमें इस रोटेशन में चाहिए तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये देखो इस रोटेशन में ये पिक्चर आ जाएगी, ये इसमें बन के आ जाएगी। अगर ये रोटेशन हटानी है, यहाँ पे क्लिक किया, फिर यहाँ पे इफेक्ट पे गए, थ्री डी रोटेशन ऊपर क्लिक करेंगे, नन। इसके बाद है पिक्चर लेआउट। तो पिक्चर लेआउट यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे बहुत से लेआउट आ जाएंगे। अगर हम पिक्चर में कुछ लिखना चाहते हैं, जैसे उसके बारे में बताना चाहते हैं, तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे पिक्चर लेआउट पे और लिखने के लिए यहाँ पे आ जाएगा। तो सपोज़ करो ये स्टाइल हमने लिया, लेने के बाद अगर हम यहाँ पे कुछ लिखना चाहते हैं तो हम यहाँ पे लिख भी सकते हैं। जैसे यहाँ पे लिखा मैंने फ्लावर, फ्लावर्स लिखा, तो ये देखो इस पिक्चर्स के ऊपर यहाँ पे फ्लावर्स लिखा हुआ आ गया। इसके बाद फिर इसको अंडू करते हैं। यहाँ पे अंडू करने के बाद इसके बाद है आगे ब्रिंग फॉरवर्ड और सेंड बैकवर्ड। तो इसको कैसे करेंगे, इसको करने के लिए पहले क्या करेंगे, हम यहाँ पे तीन पिक्चर्स यहाँ पे इंसर्ट करेंगे। एक ये है, दो पिक्चर्स और इंसर्ट करेंगे। इंसर्ट जब हम करेंगे तो ये जो ब्रिंग फॉरवर्ड है ये भी यहाँ पे एक्टिवेट हो जाएगा और सेंड बैकवर्ड है ये भी एक्टिवेट हो जाएगा। तो पहले इसका साइज़ हम यहाँ पे कम करते हैं, ये ये साइज़ इस पिक्चर का कम किया। कम करने के बाद फिर हम यहाँ पे इंसर्ट टैब पे जाएंगे, यहाँ से पिक्चर इंसर्ट करेंगे, दिस डिवाइस। दिस डिवाइस के बाद एक तो पिक्चर ये हमने इंसर्ट की, ये देखो इंसर्ट पे गए, ये पिक्चर यहाँ पे आ जाएगी। ये पिक्चर हमने यहाँ पे रखी, रखने के बाद इसका भी साइज़ इस साइज़ के बराबर किया, ये ये किया। इसके बाद एक पिक्चर और इंसर्ट करेंगे, इंसर्ट टैब पे जाएंगे और यहाँ पे पिक्चर और इसके बाद दिस डिवाइस और यहाँ से एक पिक्चर पिक्चर और हम यहाँ पे इंसर्ट करेंगे। यहाँ पे क्लिक किया, इंसर्ट पे क्लिक किया, इंसर्ट पे क्लिक करने के बाद ये पिक्चर यहाँ पे आ जाएगी। इसको भी हमने साइज़ इसका कम किया, कम करने के बाद थोड़ा सा साइज़ और कम किया इसका, ये कम करने के बाद ये पिक्चर यहाँ पे रखी और इसका साइज़ इसके बराबर कर दिया। ये तीन पिक्चर यहाँ पे हमने इंसर्ट कर दी। इंसर्ट करने के बाद ये देखो ये सेंड फॉरवर्ड ये भी यहाँ पे एक्टिवेट हो गया और ये सेंड बैकवर्ड ये भी यहाँ पे एक्टिवेट हो गया। अब क्या है, ये पिक्चर जैसे सपोज करो हम इस पिक्चर को इसके ऊपर यहाँ पे ले आते हैं और इसके बाद इस पिक्चर को, ये पिक्चर हमने इसके ऊपर रख दी। इसके बाद ये जो पिक्चर है इस पिक्चर को अगर हम इस पिक्चर के पीछे ले जाना चाहते हैं तो ये कैसे करेंगे, यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद यहाँ पे जाएंगे सेंड बैकवर्ड, यहाँ पे क्लिक करेंगे सेंड बैकवर्ड, यहाँ पे क्लिक किया, ये देखो ये जो पिक्चर है ये पीछे चली जाएगी और ये पिक्चर आगे आ जाएगी। इसके बाद इस पिक्चर को अगर हम इस पिक्चर के आगे लाना चाहते हैं तो ये कैसे करेंगे, यहाँ पे ब्रिंग फॉरवर्ड यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे ब्रिंग फॉरवर्ड, ये देखो ये पिक्चर सबसे ऊपर यहाँ पे आ गई। तो इस प्रकार अगर हम पिक्चर को पीछे ले जाना चाहते हैं तो ये कैसे करेंगे, जैसे अब क्या है ये पिक्चर हमने पीछे ले जानी है इस पिक्चर के, तो कैसे करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद सेंड बैकवर्ड, तो ये देखो ये पिक्चर जो है ये आगे आ जाएगी। अगर इस पिक्चर को हम ऊपर ले आना चाहते हैं इस पिक्चर के, तो ये कैसे करेंगे, यहाँ पे पिक्चर पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद ब्रिंग फॉरवर्ड यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये देखो ये पिक्चर इसके ऊपर आ जाएगी। तो इस प्रकार अगर हम पिक्चर को पीछे ले जाना चाहते हैं या आगे ले जाना चाहते हैं तो हम आगे ले आनी है तो ब्रिंग फॉरवर्ड, पीछे ले जानी है तो सेंड बैकवर्ड, इसका यूज़ करेंगे। इसके बाद इन पिक्चर्स को हम यहाँ पे रखते हैं, ये पिक्चर्स यहाँ पे रखी, रखने के बाद इसके बाद है सिलेक्शन पैन। तो इसका यूज़ कैसे करेंगे, अगर हम चाहते हैं कि ये एक पिक्चर हमने यहाँ से हाइड करनी है या दो पिक्चरें हाइड करनी है या सभी हाइड करनी है, तो ये कैसे करेंगे। इसको करने के लिए हम यहाँ पे सिलेक्शन पैन पे क्लिक करेंगे, सिलेक्शन पैन यहाँ पे बन के आ जाएगा। यहाँ पे हम किसी पिक्चर को हाइड करना चाहते हैं, जैसे पिक्चर नंबर 14 ये हाइड करनी है, तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे, ये देखो यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद ये पिक्चर यहाँ से हाइड हो जाएगी। इसके बाद अगर ये पिक्चर हमने हाइड करनी है तो यहाँ पे इसको क्लिक करेंगे, ये भी हाइड हो जाएगी। इसके बाद ये जो पिक्चर है ये भी हाइड करनी है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये पिक्चर भी हाइड हो जाएगी। अगर सभी हमें चाहिए या एक चाहिए तो फिर हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये देखो ये पिक्चर आ गई, इसके बाद ये पिक्चर आ गई, इसके बाद यहाँ पे क्लिक किया, ये पिक्चर भी यहाँ पे आ जाएगी। अगर सभी हाइड करनी है तो यहाँ से भी कर सकते हैं, हाइड ऑल, ये देखो सभी हाइड हो जाएंगे। अगर सभी हमें चाहिए शो ऑल, यहाँ पे क्लिक किया, ये सभी यहाँ पे आ जाएंगे। इसके बाद यहाँ पे हमारे पास ये तीन पिक्चर्स हैं। अगर इन तीन पिक्चर्स को हम एक साथ ऊपर ले जाना चाहते हैं टॉप में तो ये कैसे ले जाएंगे, बॉटम में ले जाना चाहते हैं तो ये कैसे ले आएंगे, या लेफ़्ट साइड करना चाहते हैं तो ये कैसे करेंगे, या राइट साइड करना चाहते हैं तो ये कैसे करेंगे। इसको करने के लिए ये देखो जैसे मैंने ये सेंटर पे क्लिक किया और इस पिक्चर को ऊपर ले गया तो ये एक ही पिक्चर टॉप में जा रही है। इसको नीचे ले आएंगे तो ये नीचे आ रही है। तो हम इन तीनों पिक्चरों को एक साथ ऊपर नीचे लेफ़्ट राइट करना चाहते हैं तो ये कैसे करेंगे। इसको करने के लिए हम यहाँ पे ग्रुप में जाएंगे, लेकिन यहाँ पे ग्रुप बंद पड़ा हुआ है, इसको यहाँ पे ओपन करेंगे। ओपन करने के लिए हम तीनों को इनको सिलेक्ट करेंगे पिक्चर्स को।
तो तीनों को सिलेक्ट कैसे किया जाता है, इसको हम कीबोर्ड से कंट्रोल की प्रेस करेंगे। इसके बाद यहाँ पे क्लिक किया, इसके बाद दूसरी पिक्चर पे क्लिक किया, इसके बाद ये लास्ट तीसरी पिक्चर पे क्लिक किया। ये तीनों यहाँ पे सेलेक्ट हो जाएंगी। सेलेक्ट होने के बाद यहाँ पे देखो ये ग्रुप जो है यहाँ पे ओपन हो गया है। यहाँ पे मोर बटन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे ग्रुप में क्लिक करेंगे। ग्रुप में क्लिक करने के बाद ये तीनों पिक्चरों का यहाँ पे ग्रुप बन गया है। अब किसी भी पिक्चर को हम ऊपर नीचे ले जाएंगे तो तीनों पिक्चरें एक साथ जाएंगी। ये देखो इस पिक्चर पे क्लिक किया, इसको टॉप में ले गए तो तीनों एक साथ जा रही हैं। इसको बॉटम में ले आएंगे तो तीनों एक साथ बॉटम में आ रही हैं। इसको लेफ्ट साइड ले जाएंगे तो ये लेफ्ट साइड जा रही हैं, राइट साइड तो ये राइट साइड आ रही हैं। तो इस प्रकार हम इन तीनों का ग्रुप बना सकते हैं। तो अगर हम ये चाहते हैं कि एक एक को अब हम अनग्रुप करें इसको, तो ये कैसे करेंगे? तो ये करने के लिए हम ग्रुप में जाएंगे यहाँ पे और अनग्रुप यहाँ पे दिया गया है, अनग्रुप यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे ब्लैंक में क्लिक करेंगे। ब्लैंक में क्लिक करने के बाद अब जब हम यहाँ पे कोई पिक्चर यहाँ पे टॉप में ले जाएंगे, इसको यहाँ पे ले गए, एक एक पिक्चर जा रही है, इसको भी ये एक एक जा रही है, ये भी एक एक जा रही है। अगर फिर हम इसको ग्रुप में करना चाहते हैं तो फिर हम यहाँ पे जाएंगे ग्रुप में और रीग्रुप कर देंगे तो ये इनका फिर से ग्रुप बन जाएगा। फिर हम इनको एक साथ आगे पीछे ऊपर नीचे ले जा सकते हैं। ये देखो फिर हम यहाँ पे ग्रुप में जाएंगे और अनग्रुप कर देंगे। अनग्रुप करने पे ये इनका अनग्रुप हो जाएगा। ये देखो अनग्रुप हो गया है। तो इस प्रकार हम इन पिक्चर्स का ग्रुप भी बना सकते हैं और इनको अनग्रुप भी कर सकते हैं। इसके बाद अगर इनको रोटेट करना है, सपोज करो ये सेंटर वाली है, इसको रोटेट करना है, रोटेट पे जाएंगे और यहाँ पे क्या करना है, रोटेट राइट 90 डिग्री करना है। तो 90 डिग्री यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये देखो रोटेट राइट 90 डिग्री हो जाएगी। अगर लेफ्ट 90 डिग्री करना है तो ये देखो लेफ्ट 90 डिग्री हो जाएंगे। फ्लिप वर्टिकल तो ये फ्लिप वर्टिकल हो जाएगी, फ्लिप हॉरिजेंटल तो ये हॉरिजेंटल हो जाएगी। तो इस प्रकार हम इनको रोटेट भी करवा सकते हैं। इसके बाद आगे है क्रॉप। सपोज करो ये पिक्चर है, इसको क्रॉप करना है तो इसको कैसे क्रॉप करेंगे, यहाँ पे क्रॉप पे जाएंगे। क्रॉप में जाने के बाद यहाँ पे क्रॉप यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद सपोज करो इस पिक्चर को और छोटा करना है, यहाँ पे इसको क्रॉप करना है। ये देखो यहाँ से क्रॉप किया, यहाँ से क्रॉप की, ये क्रॉप करने के बाद फिर यहाँ पे क्रॉप पे क्लिक करेंगे। ये देखो क्रॉप, तो ये पिक्चर यहाँ पे क्रॉप हो जाएगी। ये देखो छोटी बन जाएगी ये। तो इस तरह से ये पिक्चर यहाँ पे क्रॉप होके आ जाएगी। इसके बाद फिर हम यहाँ पे फॉर्मेट टैब पे क्लिक करेंगे। इसके बाद है क्रॉप के मोर बटन पे क्लिक करेंगे। क्रॉप टू शेप, अगर किसी शेप में इसको क्रॉप करना चाहते हैं तो यहाँ पे बहुत सी शेपें हैं जिसके ऊपर हम क्लिक करेंगे उस शेप में ये क्रॉप हो जाएगी। तो अगर हमने इसमें करना है तो ये देखो इस शेप में ये क्रॉप हो जाएगी।
तो इस शेप में हम इसको क्रॉप करवा सकते हैं। इसके बाद फिर यहाँ पे पिक्चर पे क्लिक किया और यहाँ पे क्रॉप पे क्लिक किया। अब ये आस्पेक्ट रेशो है इसकी, यहाँ पे जिसके ऊपर क्लिक करेंगे उसी में बन के आ जाएगी। इसके बाद अगर इसकी हाइट यहाँ से बढ़ानी है या कम करनी है तो यहाँ से हम कर सकते हैं। जैसे ये हाइट यहाँ पे दी गई है, इसको बढ़ाना है, ये देखो हाइट यहाँ से बढ़ रही है। कम करनी है तो यहाँ से कम कर सकते हैं। इसके बाद इसकी विड्थ है, अगर इसको कम या ज़्यादा करना चाहते हैं तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये देखो विड्थ ज़्यादा हो रही है, अगर कम करनी है विड्थ तो ये कम हो रही है। तो इस प्रकार यहाँ पे हम पिक्चर की विड्थ को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसके बाद हम करेंगे कि online picture को इंसर्ट कैसे किया जाता है। तो इसको करने के लिए हम ये सेकंड शीट ओपन करेंगे। यहाँ पे सेकंड शीट पे क्लिक किया। इसके बाद अगर हम यहाँ पे excel शीट में online picture इंसर्ट करना चाहते हैं तो हम यहाँ पे इंसर्ट टैब पे जाएंगे। इंसर्ट टैब पे जाने के बाद इलस्ट्रेशन ग्रुप में पिक्चर यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद online picture यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे सर्च में हमने लिखना है कि किसकी पिक्चर यहाँ पे इंसर्ट करवानी है। तो यहाँ पे हम नेम लिखेंगे, जैसे यहाँ पे एप्पल, ये पिक्चर यहाँ पे हमने इंसर्ट करवानी है। यहाँ पे लिखा एप्पल। एप्पल लिखने के बाद यहाँ पे सर्च करेंगे। सर्च करने के बाद एप्पल्स की यहाँ पे पिक्चर्स आ जाएंगी। ये देखो ये पिक्चर्स आ गई। अब क्या करेंगे हम यहाँ पे जो पिक्चर्स यहाँ पे चाहिए उसके ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इंसर्ट पे क्लिक करेंगे। इंसर्ट पे क्लिक करने के बाद ये पिक्चर्स यहाँ पे आ जाएगी। तो इस प्रकार ऑनलाइन कोई भी पिक्चर हम यहाँ पे excel शीट में इंसर्ट करवा सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने सीखा कि पिक्चर्स को इंसर्ट कैसे किया जाता है, online picture को इंसर्ट कैसे किया जाता है। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।